अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, मेरा नाम ताबिश है और आप देख रहे हैं मेरी ये video on Desi crypto Guru. और इस चैनल को स्टार्ट करने का एक ही विज़न है कि आपको आसान लफ्ज़ों में cryptocurrency के बारे में समझाया जा सके, उसके डिफरेंट प्रोजेक्ट्स क्या हैं, उसके डिफरेंट डायनेमिक्स क्या हैं, उसके अंदर किसी ने अगर इन्वेस्टमेंट करनी है तो वो कैसे करनी है अगर आप पाकिस्तान में बैठे हुए हैं। तो ये सारा विज़न है इस चैनल के पीछे और ये एजुकेशनल पर्पज़ के लिए मैंने चैनल शुरू किया आप लोगों को सिखाने के लिए। अच्छा, आज की वीडियो बड़ी डिफरेंट सी है, मैं कोई टिप्स एंड ट्रिक्स नहीं आपको बताना चाह रहा, आज मैं आपको बड़ा ही इंपॉर्टेंट मैसेज देना चाह रहा हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके आने वाले फ्यूचर में, जो आपका आने वाला फ्यूचर है ट्रेडिंग से रिलेटेड, ख़ासतौर पे क्रिप्टो से रिलेटेड, उसके लिए बड़ा यूज़फुल हो सकता है। मैं कोई बहुत ज़्यादा बहुत अरसे से नहीं कर रहा। कुछ लोग समझते हैं मैंने Desi Crypto Guru नाम रखा है तो मैं, लोग ये समझ रहे हैं कि मैं गुरु बन गया हूँ। ऐसी बात नहीं, मेरा मकसद ये है कि हम एजुकेट करके अपने आप को गुरु बनाएं, हम खुद गुरु बने। इससे लोगों के पास जाने की बजाय, लोगों को अपना पैसा देने की बजाय हम खुद से समझ के, अपनी समझ के मुताबिक हम इन्वेस्टमेंट करें। दो तीन चीज़ें मैं कहना चाहता हूँ आज, क्योंकि आज बड़ा इंपॉर्टेंट डे है। दो दिन से मार्केट बड़ी बुरी तरह ब्लीड कर रही है और बड़े लोग डिसहार्ट भी हुए हैं और बड़े लोग लोगों ने शायद पैसा लूज़ भी किया हो। एक तो मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ, ठीक है जी, और दूसरा मैं अगर इस चैनल के ऊपर कोई वीडियो पोस्ट करता हूँ वो मेरी थॉट्स हैं, मैं उसके पीछे जो मैं समझता हूँ, जो मुझे लगता है, और मैं ऐसे नहीं पोस्ट करता, मैं उसके बारे में स्टडी करता हूँ, उसके बारे में न्यूज़ पढ़ता हूँ, उसके बारे में एनालाइज करता हूँ और फिर अपनी समझ के मुताबिक मैं इस पर पोस्ट करता हूँ। लेकिन वो कोई इन्वेस्टमेंट आपको मैं वो नहीं दे रहा होता कि इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं मैं दे रहा। तो आपने जो भी इन्वेस्टमेंट करनी है अभी या की है फ्यूचर में या आगे करेंगे, अपनी समझ अपनी बूझ के मुताबिक करनी है। उस पैसे को इन्वेस्ट करना है जिसको अगर आपको लूज़ भी करना पड़ जाए तो आप उसका भार उठा सकें, या आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड भी करना पड़ जाए तो आप उसको होल्ड कर सकें। मैं ये क्यों कह रहा हूँ आपसे, ख़ास तौर पे आज जब के इस वक्त मार्केट जो सा है वो इतनी बुरी तरह ब्लीड की है पिछले दो दिन के अंदर, और मैं उसकी वजह आपको बताता हूँ, इतना ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उस ऑफ कोर्स अगर आपका पैसा लगा होता है और आप देख रहे होते हैं कि यार ये क्या हुआ हमारे साथ, तो आपको एक डिसहार्ट होता है इंसान के यार ये आ, कैसे आ, ये क्या हो गया हमारे साथ। अच्छा, एक बात को समझिए, जहाँ पर मुनाफा कमाने के मौके हैं ट्रेडिंग के अंदर या इन्वेस्टमेंट के अंदर, वहाँ पर नुकसान के भी हैं। नुकसान और मुनाफा साथ साथ चलता है। अगर आप इधर इस चीज़ में जंप ये सोच के हुए हैं कि यार हम सिर्फ मुनाफा कमाएंगे और नुकसान नहीं होगा, तो मेरी आपसे सजेशन ये है कि आज ही अपना बाइनांस का या किसी भी डिजिटल करेंसी का अकाउंट बंद करें और इस चीज़ में ना पड़ें। मैं आपको बता रहा हूँ फिर से, अगर आप लोगों की ये सोच है कि हमें सिर्फ मुनाफा होगा और कभी नुकसान नहीं होगा, तो फिर इस चीज़ को ना करें आप। हाँ, ये ज़रूर किया जा सकता है कि जो नुकसान है उसको कैसे मिनिमाइज़ किया जाए, रिस्क मैनेजमेंट क्या होती है, रिस्क को कैसे मैनेज किया जाए, ये चीज़ें तो सीखने की हैं। और इससे आपको होता है क्या कि आज जहाँ पर आपने सारे पैसे लूज़ करने होते हैं वहाँ पर आप एक कैलकुलेटेड लूज़ करते हो, ठीक है। मैं स्टॉप लॉस की आपको आगे दिखाऊंगा और सिखाऊंगा भी कि स्टॉप लॉस क्या चीज़ होती है। आप कामयाब ट्रेडर बन ही नहीं सकते अगर आप स्टॉप लॉस नहीं यूज़ करते, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ ये, दूसरी बात ये है कि, और ये अगेन ये मेरी थॉट्स हैं, मैं कोई अथॉरिटी नहीं हूँ उस चीज़ में, ये मेरा अपना जो मैं समझता हूँ, मेरा जो स्टाइल है उसमें मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर रहा हूँ। शायद आपको कुछ सीखने का मौका मिले, और अगर आपके पास कोई अच्छी सजेशंस हैं तो प्लीज़ कमेंट्स में लिखा करें। दूसरी बात ये कि cryptocurrency के अंदर जो इन्वेस्टमेंट है, अगर आप cryptocurrency में ये देख के एंटर हो रहे हैं कि जी वो बिट bitcoin तो जी बीस हज़ार का था, देखो चालीस हज़ार पे पहुंच गया, तो मैं भी पैसे लगाऊंगा तो मैं मैं भी डबल करके निकालूंगा। अगर आपका विजन ये है, अगर आपका मोटिव ये है इसके पीछे, तो मेरी सजेशन ये है कि किसी सेफ़ जगह पे पैसा लगाएं, सेफ़ फंड्स में पैसा लगाएं, because ये बहुत एक्सट्रीम वॉलेटाइल मार्केट है। ये एक दिन साठ परसेंट ऊपर जाती है तो अगले दिन साठ परसेंट गिरती भी है, ये एक दिन तीस परसेंट ऊपर जाती है तो अगले दिन सत्तर परसेंट गिरती भी है। मैं अभी आपको दो तीन एग्जांपल्स दिखाऊंगा, चार्ट्स दिखाऊंगा, आपको समझ आ जाएगी कि मैं बात क्या कह रहा हूँ। तो जो क्रिप्टो का जो लैंडस्केप है ये बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। अगर आप इसमें ये सोच के एंटर हुए हैं कि जी आप दिनों में अमीर बन के निकल आएंगे, आपकी जो ओवरऑल स्ट्रेटजी है वो गलत है। माइट भी कोई ऐसा हो सकता, मुझे वो मैंने जो मीटिंग्स की उसके ऊपर मुझे बहुत सारे लोगों ने एडमिट किया कि जी आपने जो हम वीडियो बनाई थी cordano की, हमने वो देख के cordano उठाया और अब हमारे पैसे डबल हुए हुए हैं। लिटरली मुझे बहुत खुशी हुई उनके पैसे डबल हुए हैं, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा डर भी लगा, मुझे बहुत ज़्यादा ना एक प्रेशर फील हुआ अपने ऊपर कि ये इनके पैसे डूब भी सकते थे और इन्होंने मेरी वीडियो देख के ये उठाए हैं। तो मैं सर वीडियोस बना रहा हूँ आप लोगों को एजुकेट करने के लिए। मैं हाँ मैं एक बात ज़रूर कहता हूँ कि मैं किसी ऐसी कोई ऐसी बात नहीं करता जो मैं जिस चीज़ में मैं खुद ना हूँ, ठीक है। मेरा अगर ये पोर्टफोलियो, ये जो cryptocurrency नीचे गई है तो मेरा पोर्टफोलियो इस वक्त सारे का सारा रेड है। अच्छा, ये तो हो गई बातें जो मैं आपको बड़ा क्लियर कट कहना चाह रहा हूँ। अब आगे हम चलते हैं कि अब ये हुआ क्या है, इसको हैंडल कैसे करें, इसको मैनेज कैसे करें। ये क्या हो गया यार ताबिश भाई, हमने दस हज़ार डॉलर लगाया था, हमने एक हज़ार डॉलर लगाया था, अब हमारा एक हज़ार डॉलर दो सौ डॉलर हो गया।
जनाब, अगर आपने क्रिप्टो को कम्प्लीटली इसको समझना है तो इसकी फिर पूरे की पूरी इसकी न्यूज़ देखें, इसके पीछे क्या चल रहा है, किन वजहों की, क्या, किन चीज़ों की वजह से ड्रॉप हो रहा है। There are so many different factors जो इसकी प्राइस को ड्राइव करते हैं। बहुत सारे Technical Analysis हैं, न्यूज़ हैं, बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट्स हैं, बड़ी बड़ी वेल्स की मूवमेंट्स है। वेल किसे बोलते हैं? वेल बोलते हैं जिन्होंने मिलियंस में, बिलियंस में इन्वेस्टमेंट की हुई है। एक छोटी सी यहाँ पे मिसाल देता हूँ, जैसे एलन मस्क जो कि टेस्ला का मालिक है, उसने सिर्फ इतना सा कहा है एक, एक ट्वीट के अंदर, और मुझे नहीं पता उसने किस कॉन्टेक्स्ट में कहा, लेकिन उसका इस सारी चीज़ के ऊपर अच्छा खासा जो न्यूज़ और एनालिस्ट लोग कह रहे हैं, उसका इस सारे ड्रॉप के ऊपर एक अच्छा खासा असर उसने यानी कि स्पीड अप किया। लेकिन वो वजह नहीं थी खाली, एक टेक्निकल वजह भी मैं आपको बताता हूँ। उसने कहा जी, अपने ट्वीट में कहा कि bitcoin और ethereum की प्राइस काफ़ी हाई लग रही है, ठीक है, उसने पता नहीं किस कॉन्टेक्स्ट में कहा। जो पूरी दुनिया में इन्वेस्टर बैठा हुआ है, छोटा इन्वेस्टर खास तौर पे या मीडियम, उसने कहा कि जी अच्छा, it might be Tesla ना अब ये सोच रहा है कि ऑलरेडी प्राइस बहुत हाई हो गई है, अपना प्रॉफिट पुल आउट करो, अपने पैसे निकालो। लोगों ने पैसे निकालने शुरू कर दिए। अच्छा, ऐसा क्या होता है? बात होता यह है कि एवरी टाइम जब भी प्राइस ऑल टाइम हाई को टच करती है, ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, लेकिन नॉर्मली होता यह है कि जब प्राइस अपने ऑल टाइम हाई को टच करती है तो तब उस वक्त आरएसआई भी मोस्टली ओवर ओवर बॉट हुई होती है, और आरएसआई फिर वो लाइक बहुत सारे लोग खरीद रहे होते हैं, ठीक है। जब ऑल टाइम देखें ना, कोई भी शेयर ऊपर जा रहा है, हर कोई उसे खरीदना चाहता है। बहुत ज़्यादा जब ऑल टाइम हाई को टच करती है तो उसके बाद नॉर्मली शेयर्स की प्राइसेस या किसी भी इंस्ट्रूमेंट की प्राइस अपने आप को फिर करेक्ट करती है। मार्केट, उसे कहते हैं मार्केट अपने आप को करेक्ट कर रही है। अच्छा, अब क्रिप्टो के अंदर मैं एक जो क्रिप्टो के अंदर जो इसकी एक अभी तक जो नेचर है, क्योंकि अभी ये नई टेक्नोलॉजी है, हर चीज़ नई इवॉल्व हो रही है, लोग पैसा डालना शुरू करते हैं तो डालते हैं डालते हैं डालते हैं डालते हैं, उसमें इन्वेस्टर्स भी हैं, अपॉर्चुनिस्टिक भी हैं, उसमें कुछ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स भी हैं, उसमें ऐसी बड़ी बड़ी वेल्स भी हैं जो जंप इन करती हैं। Let's say जब पचास प्राइस है जी तीस हज़ार डॉलर, उन्होंने तब ख़रीदना शुरू किया और उसके बाद लेके गए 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 ऊपर पचपन हज़ार डॉलर को टच की, उन्होंने वेल्स ने सेल किया, अपना पैसा निकाल लिया उन्होंने। जब पैसा निकाला क्या हुआ, मार्केट में आवाज़ गई कि जी शेयर बिक रहे हैं, it means या तो कोई इशू हो गया शेयर के साथ या ये प्राइस ड्रॉप होने लगी है। एक तो ये फैक्टर है, खाली वेल्स भी नहीं है और भी है, मैं आपको बताता हूँ। दूसरा फैक्टर क्या है, जब वो अपना पैसा वो पैसा क्यों निकालते हैं, उसे कहते हैं पंप एंड डंप। वो पंप कर रहे हैं पैसा, पंप कर रहे हैं, पंप कर रहे हैं, प्राइस ऊपर जा रही है, ऊपर जा रही है, ऊपर जा रही है, उधर जाकर उन्होंने पैसा निकाला। अब वो चाह रहे हैं कि प्राइस ना वापस गिरे, मार्केट अपने आप को करेक्ट करे। Let's say साठ हज़ार पे गई है प्राइस, वहाँ से वापस आए वापस आए वापस आए वापस आए, चालीस हज़ार तक लाना चाहते हैं वो। अब इस सारे प्रोसेस के अंदर होता क्या है, इस सारे प्रोसेस के अंदर पैनिक सेल शुरू हो जाती है। पैनिक सेल कौन करते हैं? पैनिक सेल इमेच्योर।
या वो लोग जो जो जिनका विजन शॉर्ट टर्म था, या वो लोग जो आए थे सिर्फ इस इस बुल की पीक के ऊपर अपने आप को ले जाने के लिए और उधर वो फिर सेल करेंगे। पैनिक सेल किसी भी पैनिक सेल के पीछे लोग किसी तरह के भी हो सकते हैं, लेकिन पैनिक सेल उस चीज़ को कहते हैं कि हर बंदा फिर सेल करना शुरू कर देता है। देखिए, मार्केट का एक नॉर्मल अपने आप को जाके करेक्ट करना एक और चीज़ है, वो हेल्दी है, वो बहुत हेल्दी है। लेट से साठ हज़ार डॉलर पे गया Bitcoin और बहुत ज़्यादा ओवरसोल्ड हुआ हुआ है। अब देखें, जिसने तीस हज़ार का ख़रीदा था या जिसने चालीस हज़ार का ख़रीदा था या जिसने पचास हज़ार का ख़रीदा था, उसने कहा यार, उसने ये ज़हन में सोचा हुआ था कि यार ये साठ हज़ार पे जाएगा, मैं सेल कर दूंगा, मैं अपना प्रॉफिट निकाल लूँगा। ये तो है उनका उनकी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी। लेकिन जब साठ हज़ार पे गई है और उस वक्त मार्केट ने अपने आप को जब करेक्ट करना शुरू किया, उस वक्त में उन लोगों ने भी पैसा निकाला जिन्होंने ये सोचा हुआ था कि यार इस लेवल पे जाएगा हम निकालेंगे। कुछ लोगों ने डर के निकाल लिया कि यार ये तो गिरने लगी है मार्केट, तो उन्होंने फ़ौरन निकाल लिया अपना पैसा। और उसके अलावा क्या नाम लेते हैं, ए, ये भी हुआ कि ऑफ कोर्स एक मार्केट की नेचर भी अपने आप को वो कर रही थी, तो मार्केट अपने आप को करेक्ट कर रही है, ठीक है। कुछ बड़ी वेल्स ने भी पैसा करे लाना तो इस केस में नहीं, लेकिन कुछ बड़ी वेल्स ने भी पैसा निकालना, उन्होंने वो चाहते हैं कि प्राइस नीचे जाए, चालीस हज़ार पे जा दोबारा जाए, बहुत सारे लोग सेल कर दें, फिर हम सस्ते में और उठा लें, ठीक है, ये तरीका होता है। अच्छा, और एक एक चीज़ ये है कि कोई कोई न्यूज़ ऐसी कोई बुरी न्यूज़ आ गई है कि जी Bitcoin बंद होने लगा दुनिया में, तो लोगों ने सेल करना शुरू कर दिया। अच्छा, ये सारे, इसके अलावा और बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं। इस सारी सिचुएशन में हमारे जैसे जो छोटे ट्रेडर्स हैं, हमारे जैसे जो इनको कहते हैं रिटेल ट्रेडर, यानी कि इंडिविजुअल, आपने भी आपने सौ डॉलर डाला, उसने दस हज़ार डॉलर अपनी जमा पूंजी डाली, उनको क्या करना चाहिए? पहली तो बात यह है कि उनको ये पता होना चाहिए कि यार मैं जब अपना एक हज़ार डॉलर लेके जा रहा हूँ तो वो अपना एक हज़ार डॉलर जब भी मार्केट में डालें तो पहले से ही डिसाइड कर लें कि मैंने रिस्क मैनेजमेंट क्या करनी है, मैंने इस एक हज़ार डॉलर में से मैं कितना लूज़ करने के लिए रेडी हूँ। ठीक है, कि आप कहते हैं कि यार एक हज़ार डॉलर में से मैं बीस दो सौ डॉलर लूज़ करने के लिए रेडी हूँ, ठीक है, कि मैंने हज़ार क्राउन हज़ार डॉलर की चीज़ ख़रीदी है और वो अब करते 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 अगर आठ सौ डॉलर पे आ गई, नहीं ये नहीं यार इससे ज़्यादा मैं लॉस अफोर्ड भी नहीं और मैं चांस भी नहीं लेना चाहता, मैं सेल कर रहा हूँ अपना, ठीक है, उसको कहते हैं स्टॉप लॉस। अच्छा, एक तो आप जब भी पैसा लगाएं वो ये सोच के लगाएं कि यार मैंने कहाँ कितना परसेंट अपनी टोटल इक्विटी का जो सा है वो रिस्क में डालना है, पाँच परसेंट, तीन परसेंट, एक परसेंट, दस परसेंट, कितना, वो डिपेंड करता है डिफरेंट चीज़ों के ऊपर। दूसरी आपने चीज़ ये देखनी है कि अगर ये पैनिक सेल, ये मार्केट अपने आप को करेक्ट कर रही है और मैं मेरे उस लेवल तक नहीं जा रही, तो मैंने कितनी देर तक होल्ड करना है, मैंने कितनी देर तक बर्दाश्त करना है इस रेड मार्केट को, इस ब्लीडिंग मार्केट को मैंने कितनी देर तक अपने ऊपर बर्दाश्त करना है।
मैंने, मैं आपको अपनी लिटरली बता रहा हूँ, मैंने बहुत दफ़ा ऐसा किया हुआ है कि मैं, मुझे मार्केट की सारी सिचुएशन का नहीं पता होता था, मैंने प्रॉपर फंडामेंटल्स की स्टडी नहीं की होती थी उस वक्त, मैं Technical Analysis भी नहीं इतना करना आता था। अब भी कोई मैं बहुत वो एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन समझ सकता हूँ कि यार अच्छा मार्केट में ओवरसोल्ड हुआ हुआ है या नहीं, ओवरबॉट हुआ हुआ है या नहीं, ठीक है, ट्रेंड अपवर्ड है या ट्रेंड डाउनवर्ड है, क्या मैं बात ये कह रहा हूँ कि मैंने भी बहुत दफ़ा पैनिक होके सेल की हुई है, मैंने भी बहुत दफ़ा ये सोच के सेल की हुई है कि यार ये तो डूब जाएगा सारा पैसा, हालांकि वो थोड़ी सी डिप होती थी फिर वापस चला जाता था। मैंने बहुत दफ़ा ये सोच के सेल नहीं की हुई और नहीं नहीं यार ये तो ऐसे ही नीचे जा रहा है, ये अभी देखें ये तो सत्तर क्राउन से उठ के आया एक सौ चालीस के ऊपर, ये तो अभी देखना इससे भी आगे जाएगा। मैंने वहाँ से भी शेयर को जाते हुए नीचे नौ क्राउन के ऊपर देखा हुआ और डेढ़ डेढ़ साल अपना पैसा फंसा के देखा हुआ। इन सारी बातों को करने का मकसद क्या है? इन सारी बातों को करने का मकसद यह है कि मैंने एक चीज़, मैंने फिर वक्त के, जब भी कोई इस तरह का मौका आता है आप चीज़ें सीखते हो। ट्रेडिंग में कहते हैं आपका जब तक पहला जो इनिशियल कैपिटल है, जब तक आप वो पूरा लूज़ ना ना करें तब तक आप सही तरह सीखते नहीं हैं, आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं आता। मैंने बहुत अरसे बाद अपने आप को जाके ये समझाया कि ताबिश साहब आपको लॉस लेना, लेने की आदत डालनी पड़ेगी अगर आपने सक्सेसफुल ट्रेडर बनना है। अगर आपने ये कह दिया कि नहीं जी मैंने तो मेरा जो हज़ार के बाद आठ सौ पे आया था और आठ सौ पे आके आपने ये कह दिया अच्छा यार छः सौ तक वेट कर लेता हूँ, अच्छा यार चार सौ तक वेट कर लेता हूँ, शायद शायद शेयर वापस मुड़ जाए, तो फिर आप सक्सेसफुल ट्रेडर नहीं बन सकते। आपको लॉस लेने की आदत डालनी पड़ेगी अगर आपने इस काम में सक्सेसफुल होना है। दूसरी बात, क्रिप्टो के अंदर प्लीज़ प्लीज़ ये मेरा आपसे मैं बड़ा ओपन होके कह रहा हूँ, अगर कोई ये सोच के आ रहा है कि मैंने दिन दिन में और रातों में मैंने अमीर बन के निकलना है यहाँ से, तो यार मेरी बात, मेरे एटलीस्ट चैनल को फिर आप लोग ना फॉलो ना करें। वो इसलिए क्योंकि क्रिप्टो की जो सी जितनी भी सारी की सारी गेम है, that is a long term game, that is a long term game, ठीक है ना जी। मैं अब आपको दो मिसालें दिखाने लगा हूँ और उसके बाद मैं वीडियो बंद कर रहा हूँ। आपसे कहने के कहने का मकसद ये है, परेशान नहीं होना। ये जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं, चाहे ऑडा है, cordano है, डॉट है, ethereum है, बी एन बी है, इनका बिजनेस मॉडल अभी भी, इनकी अगर प्राइसेस सोलह सोलह परसेंट गिर गई हैं तो इनका ये जो बिजनेस मॉडल है इसके पीछे वो ख़त्म नहीं हो गया, जो इनका विजन है वो ख़त्म नहीं हो गया। आपकी भी इन्वेस्टमेंट का एक विजन होना चाहिए, एक स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। एक दफ़ा मार्केट को जंप लगने से ये नहीं होना चाहिए कि आपके ओ ये क्या हो गया, लेकिन फिर वही बात, एंटर होना है कैलकुलेटेड रिस्क के साथ, ठीक है। अच्छा, अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें क्या हो क्या रहा है जी। हम चार्ट में जाते हैं, यू ये bitcoin यूएसडी का मैंने चार्ट खोला हुआ है, ठीक है जी। मैं कोई टेक्निकलिटीज़ में, लंबी चौड़ी टेक्निकलिटीज़ में नहीं पढ़ रहा आपके साथ अभी, ठीक है। मैं कहता हूँ कि जी मुझे ऐसा कर के डे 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 चार्ट दिखा दे, ठीक है। एक एक कैंडल जो सी एक एक दिन को दिखा रही है, ठीक है जी। अ, नहीं बल्कि डे भी नहीं, बल्कि मुझे वीक्स का दिखाए।
अब मैं आपको बताता हूँ, देखिए ये क्या डेट बनती है यहाँ पे, नवंबर 2018, और हम आगे चले जाते हैं, ये 16 जनवरी, 16 मार्च या 16, 16 मार्च 2020 में प्राइस थी इस Bitcoin की तकरीबन चार हज़ार डॉलर, ठीक है जी। इधर से हम स्केल पकड़ते हैं, हम कहते हैं जी पिछले यानी 2020 से लेके अभी मार्च इधर साल का नहीं आया, हमें ज़रा दिखा के ग्रोथ कितनी हुई है। स्केल पकड़ा हमने और ये इधर तक ले गए जहाँ तक अभी गया, एक हज़ार बारह सौ बतालीस परसेंट बढ़ा है आपका शेयर पिछले एक साल के अंदर। मैं जो बात कह रहा हूँ अभी आपको कि ये लॉन्ग टर्म गेम है भाई मेरे, cryptocurrency की जो सी गेम है वो शॉर्ट टर्म गेम नहीं है। आप अगर बहुत अच्छे हैं ना और आपके पास अगर बड़ा पैसा है, आपने अगर अच्छे पैसे इन्वेस्ट किए हुए हैं, तब आप स्विंग ट्रेडिंग करें, डे ट्रेडिंग करें, चार महीने बाद बेचें, तीन। हाँ, आपने अगर क्रिप्टो के अंदर छोटे एक सरमाए के साथ ये विजन लेके एंटर होना कि यार मैंने इससे अच्छा पैसा कमा के निकलना, तो सेफ वे है long way, long term game. अब मैं आपको मिसाल देता हूँ। अच्छा, और ये खाली ये फैक्टर नहीं है, इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं आपको सिर्फ एक ये बताने लगा हूँ कि इसमें स्क्रीन यहाँ पे छोटी होगी मेरे लिए बहुत ज़्यादा। हमने डेट्स पकड़ने हैं, ठीक है जी। <coughs> डेट्स मैं चार्ट देख रहा हूँ इस वक्त, ठीक है जी। आप ये देखें कि पहली फरवरी को, फर्स्ट फरवरी को इसकी प्राइस है इस, इस Bitcoin की उनतीस हज़ार डॉलर, ठीक है। फर्स्ट फरवरी से हम उठाते हैं और हम जाके देखते हैं उनतीस हज़ार डॉलर से प्राइस कहाँ पे गई है, 98% इसकी प्राइस बढ़ी है। उनत एक महीने के अंदर 98% प्राइस बढ़ रही है, ठीक है। अब देखते हैं ये जो अभी ये जो अभी डंप हुई है मार्केट, बेसिकली इधर इसको करेक्ट करना चाहिए था अपने आप को, लेकिन वही बात है, एक दो खबरें आ गई ऐसी और उसके बाद फिर लोगों ने, जिन्होंने देखे ना, जिन्होंने यहाँ पे ख़रीदा था, वो जब यहाँ पर पहुँचे उन्होंने कहा जी बेचो, लेकिन नॉर्मली बिकता जो सा है ना वो इस तरह नहीं बिकता कि मैसिव सेल हो जाए। ये तो पैनिक सेल, देखें इतनी लंबी जो सी कैंडल है वो आज तक नहीं बनी Bitcoin की पूरी हिस्ट्री में। अच्छा अगेन अब मैं आपको सिर्फ एक दो मिसालें बता रहा हूँ कि यहाँ से यानी कि फर्स्ट ऑफ जनवरी, ये फरवरी से, पहली फरवरी से यहाँ तक कितना बढ़ा है, तकरीबन सौ डॉलर बढ़ा। अभी गिरा कितना है, गिरा कितना है करेक्शन के दौरान, कल से लेके बल्कि परसों से लेके जो ऑल टाइम हाई गया था, ठीक है, वहाँ से लेके गिरा कितना अभी यहाँ तक, तेईस परसेंट गिरा, जो कि बहुत बड़ी डिप है। मैं ये नहीं कह रहा कि डिप अच्छी नहीं, लेकिन आप ये देखें कि ये आ कहाँ से रहा है यार शेयर। एक महीने में ये शेयर हंड्रेड परसेंट गया था, अब अपनी करेक्शन के फेज़ में घुस रहा है, तो अभी बीस परसेंट गिरा और ये बीस परसेंट शायद ना गिरता। कहने की बात यह है कि आपको पूरा पर्सपेक्टिव देखना पड़ेगा कि यार ये शेयर कहाँ से आगे कहाँ पे आगे गिरा है। इसलिए एक तो मैंने आपसे कहनी कि क्रिप्टो के अंदर आप अगर एंटर हो रहे हैं ना, तो आप ये सोच के एंटर हो कि मैंने मैंने लॉन्ग टर्म एंटर होना, मैंने तीन साल बाद, साल बाद, दो साल बाद पैसा अपना निकालना है। अगर आपका ऐसा विजन नहीं है ना, फिर आप क्रिप्टो के अंदर अगर इन्वेस्टर बन रहे हैं, गलत बन रहे हैं। वो इसलिए क्योंकि ये इसका एक साइकिल है, ये एक अपने एक साइकिल को फॉलो करता है, ठीक है। और उसमें बहुत सारी चीज़ें, अगेन मैं उसमें नहीं जा रहा, टेक्नोलॉजी की अडेप्शन आज बहुत ज़्यादा मेच्योर है, जो दो हज़ार पंद्रह में या दो हज़ार सोलह में अठारह में डिप आई थी, आज बहुत ज़्यादा लोग इसके बारे में जानते हैं, इजीली बाय कर सकते हैं सारा कुछ। तो अब ये लेट से यहाँ पर आके अगर अपने आप को इधर मेंटेन करता है, तो एटलीस्ट जो तीस हज़ार की प्राइस थी, अगर चालीस हज़ार के ऊपर भी आगे अपने आप को मेंटेन करता है, तो फिर भी यार दस हज़ार तो ऊपर ही जाके अपने आप को मेंटेन कर रहा है ना। और फिर यहाँ से जब अगली जंप लगेगी, फिर उधर उधर से भी वापस आके अपने आप को, तो मार्केट ऊपर जाती है, मेंटेन करती है, ऊपर जाती है, मेंटेन करती है। एक तो ये चीज़ मैंने आपको कहनी थी। दूसरी चीज़ आपने ये देखनी होती है कि आप जिस चीज़ में, जैसे ethereum है, ठीक है, अब ethereum की मैं आपको बताता हूँ, मैं ethereum का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, मैंने ethereum के ऊपर बहुत ट्रेडिंग की है, मैंने ethereum के ऊपर बहुत ज़्यादा स्विंग ट्रेडिंग भी की है। लेकिन ethereum जो सा है, ethereum बेसिकली जो सेकंड लार्जेस्ट cryptocurrency है, इन द पास्ट में पास्ट में ethereum का एक कनेक्शन रहा है bitcoin के साथ। जब bitcoin की प्राइस ऊपर जाती है तो ethereum की प्राइस उसको फॉलो करती है। अब bitcoin अब bitcoin की प्राइस गिरी है तो ethereum की प्राइस भी गिरी है, लेकिन अब ethereum को की प्राइस को खाली bitcoin ही नहीं इन्फ्लुएंस करता। अब ethereum के साथ सीन ये है कि फ्यूचर में जब आप ethereum में इन्वेस्टमेंट करें तो आप दो तीन टेक्निकलिटीज़ को समझेंगे। एक होती गैस फीस, कि जी किसी भी नेटवर्क को यूज़ करने के लिए जो चार्जेस लग रहे हैं, जो टूल लग रहा है, जो फीस लग रही है वो कितनी है। वो ethereum पे अभी बहुत ज़्यादा है। ethereum टू पॉइंट ओ आ रहा है, वो उसको वो सॉल्व करेगा। वो ethereum टू पॉइंट ओ अभी अब लॉन्च नहीं होना, लाइक अभी उसको टाइम है। अब ये जो उनसे आ, आ, अब ये जो उनसे ethereum के जो उनसे कंपेटिटर कॉइन्स हैं वो कौन से हैं? ethereum का कंपेटिटर कॉइन है बाइनांस, पोल्का डॉट, cordano, ठीक है जी। ये मैं तीन में मैंने वीडियोस भी बनाई हुई है अपने चैनल पे। अब आप cordano में लेट से एंटर होते हैं, ठीक है, आप कहते हैं यार मैंने ना ताबी भाई मैंने आपकी वीडियो देखी थी उस दिन ना छः सेंट का था, मैंने उठा लिया था और डेढ़ सेंट दो ए वन पॉइंट टू सेंट का हो गया, मैंने बेच दिया। वेरी गुड, आपने अच्छे पैसे बनाए, वेरी गुड।
लेकिन अगर आपका ये विजन है कि मैं शॉर्ट टर्म में एंटर होके पैसे बनाऊंगा, तो फिर आप ये चीज़ भी जा, जान लें कि शॉर्ट टर्म में फिर एंटर होके आप पैसे लूज़ भी कर सकते हैं। अगर शॉर्ट टर्म की गेम करनी है ना तो उसमें रिस्क बहुत हाई है ए, ये इसकी। अब मैं आपको बताता हूँ, मेरा अगर पोर्टफोलियो नीचे गिरा है, ठीक है, मेरा पोर्टफोलियो अगर सारा नीचे गिरा है और इतने ज़्यादा कॉइन्स जो थे वो सारे रेड हो गए, तो मैं कहूँ हो यार ये तो ये तो सारा फारिग हो गया। मैंने क्रिप्टो के अंदर ये सोच के इन्वेस्टमेंट की ही नहीं है कि मैंने अपने पैसे, हाँ कुछ कॉइन्स हैं जिसमें मैं अपना प्रॉफिट निकाल लेता हूँ, जिसमें मैं मुझे पता, वो फिर मैंने सोच लगाया ही सोच के इसलिए होता है कि यार इसको मैंने निकाल लेने हैं। इनकी मैं आपको मिसाल ये देने लगा हूँ कि आप इनको इन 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 ethereum के ऊपर लेट से अगर किसी ने पैसा लगाया था आज से एक साल पहले, एक साल पहले मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, लेट से किसी ने अगर आज से एक साल पहले पैसा लगाया था, तो आज से एक साल पहले अगर उसने ख़रीदा था दो सौ पैंतीस डॉलर का, तो इस वक्त अगर अभी इस डिप में भी बेचता ना, वो इस डिप में भी बेचे तो चौदह सौ डॉलर का बिकता। तो उसने एक साल वेट किया, लेकिन ये खैर पिछला एक साल बहुत अच्छा रहा है, इसको हम एग्जांपल नहीं लेते, लोगों ने दो दो साल भी वेट किया है। मैं बात समझने की कोशिश करें, एक बंदे ने लेट से दो हज़ार सोलह में अगर ethereum ख़रीदा था पंद्रह दस डॉलर का, ठीक है, उसके पास एक मौका आया था इधर बेचने का, ये पीक के ऊपर चौदह सौ डॉलर का बेच के वो निकल जाता। लेकिन वो कब आया था मौका? दो हज़ार सोलह के बाद वो मौका आया था जनाब दो हज़ार अठारह में, दो साल की उसने पैसा अपना होल्ड किया। मैं आपको बता ही रहा हूँ कि क्रिप्टो का लाइफ साइकिल इस तरह का है, ठीक है। उसके बाद खैर ये हम इसमें और बहुत सारी डिबेट हो सकती है कि उस वक्त में अडेप्टेबिलिटी नहीं थी, प्रोजेक्ट्स नहीं थे, अब प्रोजेक्ट्स ज़्यादा हैं, अब जो ग्रोथ है वो जल्दी से होगी। जैसे cordano है, cordano अब जब आया तो cordano जब आया तो इंडस्ट्री ऑलरेडी मेच्योर है ब्लॉकचेन को यूज़ करने के लिए, तो cordano को इतना लंबा वेट नहीं करना पड़ेगा ऊपर वाले लेवल पर जाने के लिए। लेकिन क्या cordano तीन साल में एक हज़ार डॉलर का हो जाएगा? नहीं, ये भी रियलिस्टिक बात नहीं है। लेकिन आप ये देखें कि जब उसके बाद गिरता है, पहले जब रहता है उस पर, उसके बाद गिरता है तो दोबारा से वो अपना दो सौ तीन सौ डॉलर पे चला जाता है। लेकिन उस सारे दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार बीस में दो सौ तीन सौ डॉलर पे रहता है, और उसके बाद अब जब ग्रोथ की है और अब अगर गिरता है और अगर अपने आप को करेक्शन करता है तो अब इससे आगे जाएगा। अच्छा, एक तो ये बात, लेकिन मैं ये पॉइंट ये बताना चाह रहा हूँ इसमें कि ये महीनों की बात नहीं है, ये दिनों की बात नहीं है। अगर आप अगर आप ये सोच के क्रिप्टो के अंदर अच्छे प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जैसे ethereum था, ethereum है, cordano है, पोल्का डॉट है, आप अगर इन इन अच्छे प्रोजेक्ट्स में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आप आराम से बैठें, सुकून करें लाइफ में और इसको ग्रो होने दें, ठीक है, इसको ग्रो होने दें, बजाय कि इस तरह की डिप्स में देख के अपने आप को पैनिक करके अपने आप को परेशान करें आप कि मेरा पैसा डूब जाएगा। नहीं तो यार ये मैंने एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज देना था आप लोगों को, उन लोगों को जो मेरे चैनल को फॉलो करते हैं। सिर्फ ये बताना था कि ना तो cryptocurrency कहीं पे जा रही है, ठीक है, ना ही ये कोई, और मैं समझता हूँ परेशान होना बिल्कुल हक बजा है, आप लोगों की हलाल की कमाई है। और आ, मैं बड़ा मैं इन चीज़ों में से गुजरा हूँ। मैंने ethereum उठा के डेढ़ साल उसको वेट किया प्राइस को वापस आने में, मिस्टेक की ना, मैंने ये सोच के उठाया था कि जी ये पता नहीं कितना ऊपर जाएगा, उधर जाके बेच दूंगा। वो उस वक्त में शायद इस इस पोजीशन पे मैंने उठाया था, यहाँ तक मैं वेट ही करता रहा कि वापस जाएगा, ठीक है जी। तो अच्छा ये आपको वीडियो आई नहीं रही थी, ये ले यार, ये मैं दिखा रहा था आपको। लेट से मैंने ये मैं आपको अभी जो मैंने बड़ी क्विकली बताई कि पहले इन, इस पूरे टाइम को यहाँ से पे जब किसी ने ख़रीदा है तो उसको यहाँ पर पहुँचने में दो साल लगे। लेट से मेरी जो पिछली मिस्टेक थी, जब मैं बड़ा नया इसमें मैंने इन्वेस्ट करना शुरू किया था, तो मैंने शायद ethereum यहाँ पे उठाया था, वो यहाँ पे गया, यहाँ पे गया, यहाँ पे गया, यहाँ पे गया। मैं यहाँ पर भी यही सोचता रहा कि ऊपर आएगा। Then I waited almost two years to get my money back. लेकिन उन दो सालों में मुझे एक लर्निंग ये हुई कि आपकी जो cryptocurrency की जो इन्वेस्टमेंट है ना, वो that is not one two night three. ये देखें आजकल जिन्होंने cryptocurrency खरीदी है ना, उन्होंने बुल बुल मार्केट चल रही थी उस दौरान खरीदी है। वो लकी हैं, उन्होंने देखा यार मैंने ए, एक एक डॉलर का ख़रीदा है, वो महीने बाद जी बीस डॉलर की हो गई है। और भाई इस तरह सारा दिन सारा टाइम नहीं रहती। ये बुल मैंने चैनल क्यों शुरू किया था? बिकॉज मुझे नज़र आया था ये बुल मार्केट है, इस वक्त में बहुत सारे लोग फ़ायदा उठा सकते हैं। लेकिन बात यह है कि आपने जो इन्वेस्टमेंट करनी है ना क्रिप्टो के अंदर, उसको लॉन्ग टर्म विजन के साथ करें। ये देखें ना, cordano आज एक अच्छा प्रोजेक्ट है, आप न्यूज़ पढ़ें जाके, आप न्यूज़ देखें cordano की क्या चल रही है इस वक्त में। बहुत सारी न्यूज़ ये कह रही है कि बहुत सारे प्रोजेक्ट ethereum नेटवर्क से उठ के cordano में आ जाएंगे। cordano की भी मैंने वीडियो पोस्ट की है कि cordano का एक मेन अपग्रेड अपडेट लॉन्च हो रहा है first of in the beginning of March, it it will boost the price for that also. लेकिन क्या cordano दो सौ डॉलर पे पहुंचेगा? नहीं। दो सौ डॉलर पे क्या कभी पहुंचेगा? हाँ जी पहुंचेगा, लेकिन उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। तो इसलिए भाई आप जब भी क्रिप्टो में ख़ास तौर पे एंटर हों तो आप ये सोच के एंटर हों कि ये बड़ी वॉलेटाइल मार्केट है, ये इस तरह इस तरह चलती है, ठीक है जी। तो आप अगर आपके अंग, आपके अंदर अगर होल्डिंग की है या आप इतने एक्सपर्ट हैं कि यहाँ पे बाय करें, यहाँ पे सेल करें, यहाँ पे बाय करें, यहाँ पे सेल करें, फिर तो मैं कहता हूँ क्या ही बात है। लेकिन अगर आप ये सोच के एंटर हो रहे हैं कि यार अच्छा मेरा ये हज़ार डॉलर था, मैंने cordano ख़रीद लिया, प्रोजेक्ट भी अच्छा है, प्रोजेक्ट इसके ऊपर ये ग्रो करेगा और ये बड़ा अच्छा डेवलप होगा, ठीक है, और ये क्या हज़ार डॉलर आपका बीस हज़ार डॉलर बन जाएगा, पचास हज़ार डॉलर बन जाएगा। इसमें इसमें कोई ये इम्पॉसिबल बात नहीं है। ये Bitcoin अगर किसी ने सौ डॉलर का ख़रीदा था आज से कितने साल पहले, और आज अगर वो पचास हज़ार डॉलर का को टच किया है, तो ये कोई इम्पॉसिबल बात नहीं है। ये देखें ना, Bitcoin को अगर किसी ने दो हज़ार तेरह में नौ सौ सत्ताईस डॉलर का ख़रीद रहा है और उससे भी पीछे चले जाते हैं तो दो हज़ार तेरह में ये छब्बीस मई दो हज़ार तेरह को इसकी प्राइस एक सौ चौंतीस डॉलर भी रही है। अब उस टाइम में किसी ने ख़रीदा था अगर ये, तो हमारे हमारे सामने हिस्ट्री है कि कैसे ग्रो हुआ है। तो थिंग is ये ये जो सी ये जो सी एग्जांपल है, ये बाकी प्रोजेक्ट्स के साथ भी रिपीट हो सकती है। मैं ये नहीं कह रहा कि ethereum ये Bitcoin की तरह पचास हज़ार, लेकिन ग्रो उस तरह की एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हो सकती है। लेकिन उसके लिए आपके अंदर एक आपको आप स्टडी करें, आप देखेंगे क्रिप्टो की दुनिया में चल क्या रहा है, दूसरा इसका साइकिल क्या है, तीसरा इसका क्या नाम लेते हैं, इसमें मैंने कितनी देर होल्ड करना है, क्या मेरी रिस्क मैनेजमेंट होगी, किस लेवल पे गिरेगा तो मैं I don't care क्या लैंडस्केप चल रहा है, क्या ये ताबिश ने बातें की हैं, क्रिप्टो की दुनिया में क्या हो रहा है, जे मैं हज़ार दा लाया तो अठ सौ दा होया, मैं अठ सौ अपना काट के निकल जाना है। रिस्क मैनेजमेंट आपको पता होना चाहिए मैं कितना लॉस ले सकता हूँ, इससे ज़्यादा मैंने लॉस नहीं लेना, कंट्रोल्ड चलें। ले यार, बहुत लंबी वीडियो हो गई, लेकिन आप लोगों से मैंने वादा किया था कि मैं आऊँगा। मैं आज बहुत ज़्यादा बिज़ी रहा हूँ सारा दिन और मैं वीडियो नहीं बना सका आप लोगों के लिए, लेकिन आप लोगों को रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मेरा मकसद सिर्फ ये है, मैं आप लोगों को इधर एक रात में अमीर बनाने नहीं आया, मेरा मकसद ये है मैं आपको एजुकेट करूँ। ये टेक्नोलॉजी है, ये फ्यूचर है, इसके अंदर फ्यूचर में लोगों ने लेन देन करना है और इसके अलावा बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जिसमें लेन देन नहीं भी हो रहा तो वो इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स हैं, आपको पता होना चाहिए दुनिया में क्या हो रहा है। तो प्लीज़ लाइक this channel अगर आपको अभी भी लगता है कि ये चैनल आपको कोई अच्छी वैल्यू दे सकता है और आप क्रिप्टो के अंदर इंटरेस्टेड हैं तो ये चैनल आपके लिए आपके लिए मैं वीडियोस लेके आता रहूँगा अच्छी अच्छी। और परेशान होना बिल्कुल सही बात है, लेकिन एक चीज़ या, या, याद रखें, अल्लाह पे तवक्कुल रखें, जिसने दिया है वो ही वापस भी लेता है, वही दोबारा दे भी देता है। ले यार, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, मेरे लिए दुआ कर दें। अल्लाह हाफिज़।